हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. आइए हम डिस्कस करते हैं जॉइंट पेन के बारे में। ओके दोस्तों, जोड़ों का दर्द एक सामान्य प्रॉब्लम है। बॉडी में एक या एक से अधिक जोड़ों में दर्द होता है। उम्र बढ़ने के साथ बॉडी में कई तरह के बदलाव होते हैं, जैसे जो गठिया और जोड़ों के में दर्द जैसी बीमारियों का कारण बनते हैं। ओके, चालीस वर्ष की उम्र के बाद अधिकांश लोग व्यक्ति जो होते हैं जोड़ों के दर्द से पीड़ित रहते हैं। सही ट्रीटमेंट की सहायता से जोड़ों के दर्द को रोका जा सकता है। ओके दोस्तों, जोड़ों का दर्द क्या है? जोड़ हमारे दो या दो से अधिक हड्डियों के हड्डियों को, बोन्स को जोड़ने वाले बॉडी के आर्गन है और इसके कारण ही हमारे बॉडी हमारी बॉडी जो है को कुछ भी हरकत कर पाती है। जोड़ों का दर्द शरीर के जोड़ों जैसे घुटनों को, कोहनी, कंधों और कूल्हों में पीड़ा, दर्द होना और कष्ट के लिए यूज किए जाने वाला शब्द है। ओके, जोड़ों के दर्द के क्या क्या लक्षण हैं? कमजोरी लगना, गर्म या सूजे में अकड़न महसूस होना, जोड़ों का चटक चटकना, ओके, हाथों, गर्दन, कंधों, कुल्लों, घुटनों या जोड़ वाले किसी अन्य हिस्सों में तेज दर्द होना। जॉइंट में पेन के क्या क्या कारण हैं? जोड़ों के दर्द में क्या क्या कारण हैं? आर्थराइटिस, फ्रैक्चर हो गया, चोट या फ्रैक्चर लगना, रूमेटाइड गठिया हो जाना, ओके, हड्डियों में इन्फेक्शन हो जाना, ऑस्टियोपोरोसिस में भी पेन होता है, मांसपेशियों में अगर दर्द हो रहा है तब भी दर्द होता है, मोच आना। दोस्तों, जोड़ों के दर्द का इलाज कैसे करें? फ्रेंड्स, कारण के आधार पर जोड़ों के दर्द के उपचार के तरीके अलग अलग हो सकते हैं। ओके, जिस टाइप का अगर कारण है उसके हिसाब से इसके ट्रीटमेंट भी अलग अलग हो सकते हैं। जैसे शारीरिक गतिविधि हो गया, जैसे शारीरिक गतिविधि, वजन का संतुलित करना, दवा जैसे कि O T C topical pain relief उत्पाद जैसे कि मूव स्ट्रॉन्ग जेल या स्प्रे लगाना, और जितना हो सके बॉडी को आराम देना, क्रीम या लोशन लगाना। दोस्तों, नॉर्मल और सर्जिकल थेरेपी लेनी चाहिए। ओके, और दोस्तों आइए जानते हैं खाने में बातों का रखें ध्यान। दवा और डॉक्टर की एडवाइस चाहिए, मतलब दवा और डॉक्टर की एडवाइस पर तो जॉइंट पेन से दर्द काबू पाया जा सकता है, बट इस दौरान हमें एक बेहतर डाइट अपनानी चाहिए जो फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इस तरह हमें क्या खाना है या क्या नहीं खाना है, इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जोड़ों के दर्द में क्या खाना है <clears throat> इसका विशेष ध्यान रखें। जॉइंट पेन हो रहा है, जोड़ों के दर्द में कुछ चुनिंदा फल या सब्जियां खानी चाहिए, इससे इम्यून सिस्टम जो है बूस्ट होता है। मेथी का पाउडर घोल कर पीना चाहिए, शिमला मिर्च खाना चाहिए, मशरूम, पपीता, चुकंदर, जीरा और चुकंदर ये सब इंक्लूड करना चाहिए खाने में, इसका सेवन करना चाहिए। दोस्तों, जीरे और अजवाइन के पानी को पिए, मतलब जीरे और अजवाइन के पानी को भी पिए, इससे भी राहत मिलती है। हल्दी दूध पीना चाहिए, अगर जॉइंट पेन हो रहा हो तो हल्दी हल्दी दूध पिया पीना चाहिए। ओके, थैंक यू दोस्तों, टेक केयर और प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.